हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल English Scholar में। बेटा मैंने पिछले दो वीडियोस में या कहते हैं दो टॉपिक्स मैंने समाप्त किए थे, जिसमें पहला टॉपिक मेरा आर्टिकल था और जो कि पार्ट वाई पार्ट मैंने चार टॉप चार पार्ट में करीब बनाया था उसको। मेरा दूसरा जो टॉपिक था आपका वो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट आया था, जो कि मैंने दो पार्ट में बताया था। उसी प्रकार से बेटा मैं आज आपके लिए नया टॉपिक लेके आया हूँ, प्रेपोजिशन, जो कि हर एग्ज़ाम की लगभग जान होता है कह सकते हैं। इसमें हम लोग बेटा आज सीखेंगे बिल्कुल बेसिक से लेकर अपर लेवल तक जाएंगे इसमें। लेकिन हमने जैसा कि आपको बताया था कि इस टॉप इस वीडियो में हम लोग जो है ऑन, एट और इनके प्रयोग सीखेंगे। ठीक है भाई। बेटा प्रेपोजिशन, सबसे पहली बात आपसे ये कर ली जाए कि प्रेपोजिशन क्या होते हैं, तो आप क्या बताएंगे भाई? देखिए, पता हो आपको अच्छी बात है, नहीं पता तो समझ लीजिए कि कहते हैं कि जो शब्द किसी पार्ट ऑफ स्पीच का किसी दूसरी पार्ट ऑफ स्पीच के साथ संबंध दिखाते हैं वो प्रेपोजिशन होते हैं। या फिर कह दें कि वे शब्द जो किसी नाउन या किसी प्रोनाउन की दिशा, उसके समय, स्थान को शो करते हैं, वे शब्द प्रीपोजिशन कहलाते हैं। ठीक है भाई, समझ पाए होंगे। तो बेटा जैसा कि हमने बात की थी, तो हम इसमें तीन प्रकार के आज टॉपिक पढ़ेंगे आपके, जो कि समाप्त किए जाएंगे। तीन प्रेपोजिशन पर बात हमें करनी है आज। कौन-कौन से प्रेपोजिशन रहेंगे? पहला आपका रहेगा इन, दूसरा आप कर लीजिए ऑन, और तीसरा आपको हम एट के प्रयोग बताएंगे। ठीक है भाई, समझते हैं इसको विस्तारित, समझिएगा आराम से, धीरे धीरे देखिएगा, मिस ना करिएगा इसको। देखिए, इनका प्रयोग आप करेंगे जैसे आपको मॉर्निंग वर्ड दिया जाए। क्या दिया जाए भाई? मॉर्निंग। तो याद रखेंगे कि मॉर्निंग नहीं होता है, पूरा वर्ड क्या होता है? इन द मॉर्निंग होता है भाई, कि मॉर्निंग के पहले इनका प्रयोग करते हैं। मॉर्निंग के बावजूद बेटा अगर आपको दिया जाए आफ्टरनून, तो आप आफ्टरनून के पहले भी किसका प्रयोग करते हैं? इनका प्रयोग करते हैं। इसी प्रकार से बेटा आपको अगर इवनिंग दिया जाता है तो इवनिंग के पहले भी आप किसका प्रयोग करते हैं? इनका प्रयोग करते हैं। तीन बातें समझ पाए कि मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग तीनों के पहले इनका प्रयोग करते हैं। ये आपका पहला पॉइंट आएगा। अब दूसरे पॉइंट में ये याद रखना है कि जब भी आपको महीनों के नाम दिए जाएं, मंथ्स नेम, या फिर वर्ष दिए जाएं, ईयर्स नेम, जैसे कि जनवरी, फरवरी, आपको कुछ भी दिया जाता है तो आप उसके मंथ्स नेम के अकॉर्डिंग क्या लगाएंगे? इन लगाते हैं। जैसे कि कह दें 1930, 1931, सन 2000 और 2000 सन दे दिया गया, उसमें क्या लगाएंगे? इन लगाएंगे। समझ पाए? आगे सीखते हैं बेटा, जैसे कि आपको दे दिया जाए सीजन नेम, क्या दिया जाए भाई, सीज़न दे दिए जाएं, जैसे कि विंटर आने वाली है, समर, ठीक है, ऑटम एटसेट्रा। जो भी हमारे सीज़न के नेम होंगे उनके पहले आप किसका प्रयोग करेंगे, इनका प्रयोग करेंगे। तो इनके प्रयोग कहाँ कहाँ सीखे, मॉर्निंग के पहले, आफ्टरनून के पहले, इवनिंग के पहले। आपको महीने या वर्ष के नाम दिए जाएंगे उनके पहले इनका प्रयोग। कोई भी सीज़न दिया जाएगा, विंटर, समर, ऑटम वगैरह, स्प्रिंग भी दी जाती है, आप उनके पहले किसका प्रयोग करेंगे, इनका प्रयोग करते हैं। समझ पाए होंगे भाई, ऑन का प्रयोग समझते हैं। देखिए एक एक्सप्रेशन होता है ऑन the मोरो। अब ये होता क्या है बेटा, आप टुमारो बोलते हैं, उसी टुमारो का एक तरीके से कह सकते हैं कि सिनोनिम होता है भाई आपका ऑन the मोरो। जो सेंस टुमारो का होता है कि आने वाला कल, वही सेंस ऑन the मोरो का होता है। इसमें भी हम लोग ऑन का प्रयोग करते हैं। ठीक है भाई, अगले पॉइंट की ओर बात करते हैं। इसमें जब आपको कोई भी दिन दिया जाए, संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, तो आप दिन के नाम के पहले ऑन का प्रयोग करेंगे। अगर आपको कोई डेट दी जाती है तो उस डेट के नाम के पहले भी आप ऑन का प्रयोग करेंगे। समझ पाए? दो प्रयोग। तीसरा प्रयोग समझते हैं। आपको कोई बॉडी पार्ट्स नेम दिया जाए, बॉडी पार्ट्स, शरीर का कोई भी अंग देगा, आप बॉडी पार्ट नेम के पहले ऑन का प्रयोग करेंगे। तीन प्रयोग ऑन के समझ में आए। पहला प्रयोग ऑन the मोरो के एक्सप्रेशन में डेज या डेट दी जाए तो ऑन का प्रयोग करते हैं, और बॉडी पार्ट्स नेम दिए जाएं तो भी ऑन का प्रयोग करते हैं। देखिए भाई, अब एट की ओर चलते हैं। एट थोड़ा सा ज़्यादा है, आराम से समझिएगा, मिस ना करिएगा इसको। देखिए एट का प्रयोग पहली बात हम लोग करते हैं जितने भी हमारे पार्ट्स ऑफ डे होते हैं, यानी कि दिन के जितने हिस्से होते हैं, जितने हिस्से का मतलब छोटे हिस्सों से, ऐसा नहीं कि बड़े हिस्से। हम एक काम करते हैं, इसको रफ करके एट के प्रयोग अलग से आपको समझाते हैं, वो थोड़ा सा ज़्यादा है। चलिए भाई एट का प्रयोग समझते हैं अब। देखो बेटा, एट का प्रयोग जो है पार्ट्स ऑफ डे में करते हैं। जैसे दिन के हिस्से कौन-कौन से होते हैं, जैसे कि आपका डॉन होता है एक, ठीक है, ये पार्ट्स ऑफ डे होता है, जैसे कि डस्क, और आपने सुना होगा मैटिनी, और क्या सुना है? ट्विलाइट। और बताइए, जैसे कि डेसीडुअस, ठीक है भाई, नाइट के पहले भी आप एट का प्रयोग करते हैं। अगर आपको मिडनाइट दी जाती है तो भी आप एट का प्रयोग करते हैं। बाकी शब्द इधर लिख देते हैं हम। जैसे आपको नून दिया जाए तो आप नून के पहले भी एट का प्रयोग करते हैं। अगर आपको सनराइज़ दिया जाता है, सूर्योदय, तो आप उसके पहले भी एट का प्रयोग करते हैं। अगर आपको सूर्यास्त दिया जाता है यानी कि सनसेट, तो उस सनसेट के पहले भी आप एट का प्रयोग करते हैं। बेटा ये तो हो गई पार्ट ऑफ डे की बात। कुछ आपके टाइमिंग्स होती हैं, जितनी आपकी एएम या पीएम वाली टाइमिंग होती हैं उनके पहले आप एट का प्रयोग करते हैं। एएम का मतलब एंटी मेरिडियन, पीएम का मतलब पोस्ट मेरिडियन होता है भाई, ठीक है। और जितने भी आपके ओ क्लॉक वाली टाइमिंग होती हैं आप उनके पहले भी किसका प्रयोग करते हैं? एट का प्रयोग करते हैं। और जब भी आपको टेम्परेचर दिया जाए तो उस टेम्परेचर के पहले भी एट का प्रयोग किया जाता है। यहाँ तक समझ पाए होंगे। एक चीज़ और याद रखेंगे कि जब किसी सेंटेंस में एएम लगा होगा तो उस सेंटेंस में हम लोग इन द मॉर्निंग का प्रयोग नहीं करते हैं। अगर किसी सेंटेंस में पीएम लगा है तो उस सेंटेंस में इन द इवनिंग का प्रयोग नहीं करते हैं। समझ पाए? कुछ एट के प्रयोग समझ पाए होंगे आप लोग कि डॉन, ये सब पार्ट ऑफ डे होते हैं। डॉन के पहले एट का प्रयोग, डस्क के पहले एट का प्रयोग, मैटिनी के पहले एट का प्रयोग, twilight, deciduous, night, midnight, noon, sunrise, sunset, इनके पहले आप एट का प्रयोग करते हैं। जितनी भी ए एम और पी एम वाली टाइमिंग होती है, ए एम का फुल फॉर्म होता है एंटी मेरिडियन, पी एम का फुल फॉर्म होता है पोस्ट मेरिडियन। ए एम और पी एम की टाइमिंग के पहले एट का प्रयोग करते हैं। जितने भी ओ क्लॉक वाली टाइमिंग होगी, seven o'clock, eight o'clock, nine o'clock जो भी होता है, आप उसके पहले एट का प्रयोग करते हैं। जो भी टेम्परेचर दिया जाता है आप टेम्परेचर के पहले एट का प्रयोग करते हैं भाई। और बिल्कुल ये याद रखना है कि जब ए एम वाली टाइमिंग दी जाए उसके साथ इन द मॉर्निंग ना लगाइएगा, पी एम वाली टाइमिंग दी जाए उसके साथ इन द इवनिंग ना लगाइएगा भाई। समझ पाए होंगे आप लोग यहाँ तक, ठीक है। चलिए आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं।
ये देखिए एट, इन और ऑन के कुछ बेसिक्स यूज थे। चलिए थोड़ा सा और बढ़ते हैं हम। देखिए अब आप लोगों को हम समझाते हैं थोड़ा सा इन और एट, जो कि आप बचपन से पढ़ते आए हैं, आप सुने भी होंगे कि इनका प्रयोग बड़े शहरों कॉमा कस्बों, सॉरी कस्बों नहीं, बड़े शहरों, देशों आदि के पहले करते हैं, जबकि एट का प्रयोग छोटे गांव, कस्बों एटसेट्रा के पहले करते हैं। जैसे कि कोई भी आपको देखिए, अगर आपको दिल्ली दिया जाए, कानपुर दिया जाए, कानपुर के रहने वाले हैं भाई, कानपुर दिया जाए, कोई भी आपको बड़ा शहर दिया जाता है तो आप शहर के पहले इनका प्रयोग करते हैं। छोटे गांव, बेटा ये थोड़ा सा गलत लिख गया भाई, मैं हिंदी थोड़ा कम लिख पाते हैं, छोटे गांव व कस्बे वगैरह दिए जाएं तो उनके पहले एट का प्रयोग करते हैं। लेकिन याद रखिएगा, जब दो जगहें दी जाएं, जब दो जगहें दी जाएं तो छोटे के पहले आप एट लगाएंगे और बड़े के पहले क्या लगाएंगे फिर आप इनका प्रयोग करते हैं। भाई समझ पाए होंगे कि जब ऐसे आपको सिंपल एक प्लेस दिया जाए तो बड़ा होगा, शहर देश कुछ भी हो तो उसके पहले इन, अगर सिंगल दे के छोटा गांव, छोटा कस्बा, छोटे नगर की बात कर दे तो एट लगाइएगा। लेकिन जब दो जगहें दे दे तो सीक्वेंस आप देखेंगे कि कौन सी जगह छोटी है और कौन सी जगह बड़ी है। जो जगह छोटी होगी उसके पहले एट और जो जगह बड़ी होगी उसके पहले इनका प्रयोग करते हैं। समझ पाए होंगे भाई आप लोग, ठीक है। चलो प्रयोग तो बेटा कई हैं अभी, चलिए हम आपको थोड़ा सा अलग बता देते हैं। जैसे कि एज वर्ड ले लेते हैं, उम्र की बात करते हैं हम लोग। देखिए एज वर्ड के बारे में बात कर लें, एज, ठीक है। कुछ लोग उम्र नंबर में बताते हैं अपनी, कुछ लोग ऐसे कहते हैं एज ऑफ एटीन, अठारह की उम्र में। कोई कोई कहता है जब आपको एज दिया जाए तो आप क्या लगाएंगे, कोई कहता है नंबर दिया जाए तब क्या लगाएंगे। तो आपको याद रखना है, क्या याद रखेंगे कि जब आपको एज वर्ड प्रयोग करना हो और बेटा आप छोटे हों तब आप एज के पहले क्या लगाएंगे, अंडर लगाएंगे। अगर आप बड़े हैं तब क्या लगाओगे, ओवर लगाओगे। लेकिन यही एज अगर आपको नंबर में दिया जाए तो नंबर में अगर आप छोटे हैं तो आप क्या लगाएंगे, बिलो लगाएंगे। और वही आप नंबर में बड़े हैं तो क्या लगाओगे, अबव लगाओगे, ठीक है। लेकिन आपको एज और प्लस नंबर दोनों दिए जाएं तो आप उसके पहले एट का प्रयोग करते हैं। समझ पाए आप लोग यहाँ तक भाई, ठीक है। इस वीडियो को बेटा यहीं से समाप्त करते हैं। अब इसके अगले पार्ट में हम आपको प्रीपोजिशन के फिर से नए रूल्स लाएंगे। उसमें हम आपको ये बताएंगे कि किन शब्दों के बाद प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं करना है, जो कि आने वाले एग्जाम्स जैसे सीजीएल, एयरफोर्स का एग्ज़ाम आने वाला है बेटा, इनके लिए अति महत्वपूर्ण होगा। तो वीडियो को मिस ना करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी आने वाली नई सी वीडियो आपको तुरंत ही मिल सके। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। धन्यवाद आपका।